आज हम लोग हमारे Heredity चैप्टर के लेक्चर थर्ड में हम आप लोगों के साथ एक न्यू लेक्चर के साथ आए हैं। बेसिकली आज का जो हमारा लेक्चर है वो बेसिकली कॉन्सेप्ट बेस्ड होगा। जो भी आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होगी मैं वो भी बताऊंगा, और जो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ है जो अपकमिंग एग्जाम्स में, बोर्ड एग्जाम्स में जो भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा उसे भी मैं बताऊंगा। तो आज हमारा ये थर्ड वीडियो लेक्चर है Mendel's एक्सपेरिमेंट के बारे में आज का लेक्चर लगेगा हमारा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है इसमें सबसे पहले पूछा जाता है ये question, who is called the father of genetics. तो हम लिख सकते हैं father of genetics. Father of genetics जिन्हें कहा जाता है उनका नाम है <clears throat> Gregor Johann Mendel. आपका एक नंबर का क्वेश्चन यहां पर बन जाता है, जनरली ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। <coughs> चलिए, हम लोग सब जानते हैं कि अगर फादर ऑफ जेनेटिक्स मेंडल है तो मेंडल ने ही पूरे जेनेटिक्स में अपने जितने भी कंट्रीब्यूशन है जेनेटिक्स में, मेंडल ने सारे कंट्रीब्यूशन अपना दिया है। तो याद रखना है इस चीज़ को कि कभी भी कोई भी एक्सपेरिमेंट होता है तो एक्सपेरिमेंट से पहले कुछ एक्सपेरिमेंटल मटेरियल लिया जाता है और उसी एक्सपेरिमेंटल मटेरियल पर सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। तो ग्रेगर जोहान मेंडल का जो एक्सपेरिमेंटल मटेरियल था उसे हम लोग पी प्लांट कहते हैं। ठीक है, तो मैं लिख सकते हैं एक्सपेरिमेंटल मटेरियल ऑफ मेंडल। यहां से भी एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है ऑब्जेक्टिव में। तो इसका नाम था पी प्लांट। इस पी प्लांट का कभी-कभी आपके एग्जामिनेशन में बॉटेनिकल नेम भी पूछ लिया जाता है। तो इस पी प्लांट का बॉटेनिकल नेम है पाइशम सताइवम। पाइशम सताइवम, इसे हम सेपरेटली अंडरलाइन करेंगे। ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गया। <coughs> एक चीज याद रखना है कि इसके डिप्लॉइड सेल में डिप्लॉइड सेल में जो क्रोमोसोम होता है, डिप्लॉइड सेल को हम लोग टू एन से भी लिख सकते हैं। अब ये इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है, जब हम रिप्रोडक्शन चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ये two N, N, diploid cell, haploid cell क्या है, तो हम लोग बेसिकली बात करेंगे। तो डिप्लॉइड सेल में बेसिकली फोर्टीन क्रोमोसोम्स होते हैं। यहाँ तक बात आपके समझ में आ गई होगी। अब हम लोग बेसिकली आगे बढ़ते हैं आज के वीडियो लेक्चर में। एक बात ये याद रखना है आप लोगों को, कभी भी किसी भी एक्सपेरिमेंटल मटेरियल को सेलेक्ट किया जाता है तो उसके पीछे कुछ रीजंस होते हैं। तो चलिए आज हम लोग ये देखते हैं कि what were the advantage of selecting pea plant. तो हम लिखते हैं, ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है एग्जामिनेशन में कि मेंडल को क्या दिखा आखिर पी प्लांट में जो मेंडल ने उसे सेलेक्ट करा। तो लिखते हैं, हमारा टॉपिक है advantages of selecting pea plant. हम लोग बात करेंगे, पॉइंट बाय पॉइंट बात करेंगे हम लोग। सबसे पहला पॉइंट जो हम बताने जा रहे हैं कि मेंडल ने क्यों सेलेक्ट किया पी प्लांट को, pure varieties of pea were available. Pure varieties of pea were available, यानी एक पी प्लांट में प्योर टॉल, जिसमें कोई मिक्स ना हो दूसरा जीन, अलील, या प्योर ड्वार्फ हो, प्योर कलर से रिलेटेड हो सकता है, हाइट से रिलेटेड हो सकता है, कुछ भी कैरेक्टर है जो प्योर है, ठीक है, जिसमें कोई मिक्सचर ना हो। दूसरा कैरेक्टर था pea plant shows, pea plant shows a number of easily, a number of easily detectable, detectable contrasting characters.
अब इसे हम लोग समझेंगे। <coughs> एक पी प्लांट में, एक पी प्लांट में हम लोगों को इजीली ऐसे कैरेक्टर्स दिख जाते हैं जो पेरेंट्स ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर होते हैं। ठीक है, ये बात को याद रखना है। थर्ड पॉइंट क्या था? फ्लावर is, is bisexual, मतलब एक ही फूल में मेल और फीमेल दोनों पार्ट था, जिस कारण से हम लोगों को मेल पार्ट को खोजने के लिए कहीं जाना नहीं होता और मेल पार्ट हमें ईजिली वहीं पे मिल जाता, तो मेल पार्ट से हमें पॉलन मिल जाता, मिल जाएगा, या फीमेल पार्ट के स्टिग्मा के ऊपर पॉलन को मुझे क्या करना है, चिपकाना है, है ना। ये बात को हमें याद रखना है। ठीक है, तो फ्लावर अगर बाइसेक्सुअल हो तो काफी इजी, अच्छा बात है। So self pollination is common, so self pollination is common, ठीक है। और लास्ट एक पॉइंट और मैं इसमें ऐड कर देता हूं, pea flower normally remains closed, pea flower normally remains closed. अब एक एक करके हम समझेंगे इन पॉइंट्स को। फ्लावर is bisexual, बढ़िया बात है, बाइसेक्सुअल फ्लावर है तो मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर के दोनों कैरेक्टर एक ही फ्लावर में प्रेजेंट है, तो ना मुझे मेल फ्लावर, मेल पार्ट को खोजने के लिए कहीं जाना होगा, ना फीमेल पार्ट को खोजने के लिए कहीं जाना होगा। अब हम लोग दूसरे पॉइंट पर पढ़ते हैं। So self pollination is common. Self pollination मतलब कि अगर मेल पार्ट और फीमेल पार्ट एक ही फ्लावर में है तो पॉलन जो मेल पार्ट से रिलीज होता है, मेल पार्ट के एंथर से रिलीज होता है, वो इजली स्टिग्मा के ऊपर, जो एक फीमेल पार्ट है स्टिग्मा के ऊपर एडहेयर हो सकता है। तो सेल्फ पॉलिनेशन इसी को कहते हैं कि एक ही फ्लावर है उसमें दोनों पार्ट है, मेल और फीमेल पार्ट, वो इजली सेल्फ पॉलिनेट हो जाए, पॉलिनेशन इजली हो जाए। ठीक है, pea flower normally remains closed, इसका मतलब होता है कि बाहर से दूसरे पॉलन्स आए अगर आते हैं तो उनका पॉलिनेशन का कोई चांस नहीं होता। ये सब एडवांटेजेस है। फोर्थ कैरेक्टर हम देखते हैं, लाइफ स्पैन is short, काफी छोटा लाइफ स्पैन होता है, gives result within 3 months, gives Result within 3 months. ठीक है, 3 महीने के अंदर मुझे सारे रिजल्ट मिल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग पांचवें पॉइंट की तरफ, और इस पॉइंट को अगर हम एक्सप्लेन करें तो किसी भी एक्सपेरिमेंटल मटेरियल का लाइफ स्पैन जितना छोटा हो उतना मुझे रिजल्ट और आउटकम जल्दी मिलता है, क्योंकि जितने भी एक्सपेरिमेंट होते हैं सारे एक्सपेरिमेंट बेसिकली आउटकम्स के लिए ही किया जाता है। फोर्थ फिफ्थ पॉइंट है a large number of a large number of seeds are produced by pea plant. Pea plant क्या करते हैं? Large number of seeds produce करते हैं, जिससे मुझे मल्टीपल मल्टीपल मुझे, अ, आउटकम्स मिल पाता है और मैं अपने फिनोटाइपिक कैरेक्टर को देख सकता हूं, क्या ऑब्जर्व होता है कैरेक्टर मुझे। F one hybrids are fertile. जो भी एफ वन मतलब फर्स्ट जनरेशन में निकल के आते हैं हाइब्रिड्स, वो फर्टाइल होते हैं। ठीक है, हम लोग सेवंथ पॉइंट में बढ़ते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट आज का जो पॉइंट है उसे मैं ब्लैक कलर से लिखता हूं, pea plant shows seven pairs of, of contrasting characters. अब देखिए seven pairs of contrasting characters क्या है। कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर वो होता है जिसे मान के चलते हैं एक कैरेक्टर के दो पहलू होंगे, एक तो डोमिनेंट होगा, एक रिसेसिव होगा। तो चलिए इस seven pair of contrasting character को लेके हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो हम सबसे पहले लिखते हैं कैरेक्टर, और इसके, इस कैरेक्टर के दो कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट, इस कैरेक्टर के दो कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट यानी एक डोमिनेंट एक रिसेसिव।
मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में बता दिया है डोमिनेंट क्या होता है, रेसेसिव क्या होता है। अगर आपने नहीं देखा है तो पिछला वीडियो लेक्चर आप देखेंगे तो ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहला कैरेक्टर जो मैं ले रहा हूं वो है सीड शेप। मतलब एक मटर का दाना दिखता कैसा है, उसके सीड का शेप कैसा होता है। डोमिनेंट अगर कैरेक्टर है तो वो होगा राउंड, और रेसेसिव कैरेक्टर होगा तो होगा रिंकल्ड। अब देखिए, ये देखो रिंकल्ड मैं अच्छे से लिख देता हूं। राउंड जो शीड होगा वो प्योर इस तरह से राउंड होता है, और रिंकल्ड थोड़ा सा इस तरीके का होता है। बात समझ में आ गया? ये फर्स्ट कैरेक्टर के बारे में हमने पढ़ा, ठीक है। ये हमारा क्या था? ये हमारा फर्स्ट कैरेक्टर था, ठीक है। हम अब अपने दूसरे कैरेक्टर की तरफ बढ़ते हैं, वो है seed colour. Seed colour, seed colour क्या था? एक था येलो, तो हम लोग येलो कलर से बना सकते हैं, हमारे पास ये सुविधा है यहाँ पे। सीड कलर क्या था? एक था येलो, एक येलो सीड जो हमारा डोमिनेंट था, और एक हमारा जो सीड था वो सीड है हमारा रिसेसिव जो है वो है ग्रीन। तो ग्रीन कलर से हम बना सकते हैं, ये ईजिली अंडरस्टैंडिंग होगा, ये आपके लिए इजी टू अंडरस्टैंड होगा, ठीक है। सीड कलर में जो डोमिनेंट था वो था येलो, और जो रिसेसिव था वो है ग्रीन, ठीक है। हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। थर्ड जो हमारा कैरेक्टर है हमारा है flower colour. Flower colour, flower colour में हमारा जो डोमिनेंट है वो है वायलेट, और जो हमारा रेसेसिव कलर है वो है वाइट, ठीक है। इसमें कुछ बताने लायक कुछ है नहीं। फोर्थ हम लोग बढ़ते हैं फ्लावर पोजीशन। मतलब एक पेड़ में फूल का पोजीशन क्या होगा, वो फूल एक्सियल होगा क्या? एक्सियल आप समझते हैं, अगर मान लेते हैं एक मेन स्टेम है, ये साइड ब्रांच है, तो ये जो एक एंगल बनता है इसको एक्सिलरी पोजीशन बोलते हैं। क्या फ्लावर यहां पर लोकेटेड है या फ्लावर टर्मिनल है? टर्मिनल कहने का मतलब होता है कि इसे मान लेते हैं ये आपका मेन स्टेम है, तो फ्लावर का लोकेशन क्या टर्मिनल है, स्टेम के एकदम टिप पे है, इस तरीके से। इस पोजीशन को याद रखिएगा, ये अगर मेन स्टेम है, मेन तना है, मेन स्टेम है और ये साइड ब्रांच है, तो इस पोजीशन को एक्सिलरी पोजीशन बोलते हैं, इस पोजीशन को एक्सिलरी पोजीशन बोलते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। पांचवां कैरेक्टर पॉड शेप, मतलब मटर के छिलके का शेप क्या होता है, पॉड शेप। सबसे पहला है इनफ्लैटेड, जो हमारा डोमिनेंट कैरेक्टर है। इनफ्लैटेड यानी मटर का जो छिलका होगा एकदम स्ट्रेट इस तरह से, ठीक है। दूसरा है कॉन्स्ट्रिक्टेड। कॉन्स्ट्रिक्टेड अगर है तो वो इस तरीके से हो सकता है, ठीक है। छठवां कैरेक्टर हमारा क्या है, हम लोग छठवां कैरेक्टर, सिक्स्थ कैरेक्टर की तरफ पढ़ते हैं, पॉड कलर। पॉड कलर यानी छिलके का कलर क्या होगा, अगर डोमिनेंट है तो ग्रीन होगा और अगर रेसेसिव है तो येलो होगा, ठीक है। ठीक है, बात समझ में आ गया। पॉड कलर, छिलके का कलर क्या होगा भाई, छिलके का कलर हमारा ग्रीन होगा, ठीक है। डोमिनेंट जो है वो होगा ग्रीन, यानी जो छिलके का जो कलर होगा वो हमारा ग्रीन होगा। तो इसे हम ग्रीन से बना सकते हैं। ऐसा कहा जाता है जो विजुअलाइज जितना बढ़िया हो वो उतना अच्छे से कोई स्टूडेंट सीखता है उस चीज़ को, ठीक है, बात समझ में आ गया। और जो हमारा येलो पॉड का कलर होगा वो एक रिसेसिव कैरेक्टर होगा। बात समझ में आ गया। ये मुझे विजुअलाइज करवाना है आप लोगों को ताकि आप इजीली सीख सकें, ठीक है। लास्ट कैरेक्टर जो सातवां कैरेक्टर है उसके तरफ हम लोग बढ़ते हैं, प्लांट का हाइट, जिस पर सारा मेंडल का मेजॉरिटी ऑफ क्रॉसेस कराया गया है। प्लांट हाइट, प्लांट का जो हाइट है ये टॉल जो है वो है डोमिनेंट कैरेक्टर और जो ड्वार्फ है वो एक रेसेसिव कैरेक्टर। तो आज का वीडियो लेक्चर यहीं तक। I hope आपको समझ में आया होगा। हमने सारे पॉइंट्स के बारे में यहाँ चर्चा किया है, हमने सेवन कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स के बारे में हमने चर्चा करा। मेंडल के ये सात कैरेक्टर्स को लेकर के सारे जेनेटिक्स में सारी परिभाषा लिख दी गई, सारे डेफिनेशंस को मेंडल ने डिफाइन करा है, चाहे वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस हो, डाईहाइब्रिड क्रॉस हो। जिस तरीके से मेंडल ने अपने कैरेक्टर्स को यहाँ पर डिपिक्ट करा है, जितने भी कैरेक्टर्स को उन्होंने लिया है, इसमें सबसे, सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर जो हम लोग पढ़ेंगे वो है प्लांट हाइट। तो I hope so आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। अ, अगर आपको ये पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much. हम लोग जल्दी मिलते हैं मेंडल के न्यू लेक्चर के साथ। Thank you very much.